वरिष्ट पत्रकार दिलिप मंडल सर लिखते हैं कि वो बहुत जिमेदारी के साथ ये कह रहे हैं कि नरिंद्र मूदी फ्रॉड है और उनके पास इसका प्रमाण है नरिंद्र मूदी ने 15 अगस 2015 को लाल किले पर जंडा फैराने के बाद अपने भाशन में कहा था कि देश का हर नीजी और सरकारी बैंक और उसके ब्रांच हर साल कम से कम एक S.C.S.T. को और एक महिला उद्दिमी को 10 लाख से 1 करोड रूप्य का लोन देगा ताकि वो अपना ब लोगों को भी लोन नहीं मिला है ये सरकारी आंकडा है यकिन नहीं होता आंकडों पर भरोसा क्यों करें निकलिये घर से पास के बैंक ब्रांच में जाईए और किसी भी परिशित कर्मचारी से या मैनेजर से पूछिए कि प्रधान मंतरी की स्टेंड अप योजना के तहत उ जवाब सुनने के बाद आप भी कहेंगे कि मोदी बहुत बड़ा फ्रॉड है